लेमैन के लिए मोटापा सिर्फ मोटापा है, वजन सिर्फ वजन है। एक्सपर्ट के लिए वजन अलग अलग चीज़ इंडिकेट करता है और उसके बहुत सारे डिफरेंट कारण हैं और उसकी बहुत सारी डिफरेंट इम्प्लीकेशंस हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं। नमस्कार दोस्तों, मोटापे के ऊपर बात करते हुए आज हम इस टॉपिक के कंक्लूड करेंगे। आज हम बात करेंगे साइंस क्या बोलती है मोटापे को लेकर, इसकी कैटेगराइजेशन क्या है, कितनी तरह का मोटापा होता है, उसको कैसे मैनेज किया जा सकता है, अलग अलग मेथड्स क्या हैं इसके मैनेजमेंट के। सबसे पहले तो बात करेंगे based upon the BMI, body mass index. Body mass index ये आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जाके कैलकुलेट या कहीं भी गूगल पे जाके आप अपना वेट और हाइट डालेंगे तो आपका बीएमआई निकल के आ जाता है। इसका कैलकुलेशन का मेथड होता है वेट इन the KGs, kilo में आपका वजन, उसको आपके हाइट को मीटर में लेके उसका स्क्वायर करके उसे डिवाइड कर देना, उससे कैलकुलेशन आती है। एक जो जो फिगर आता है, जो नंबर आता है, वो डिसाइड करता है कि आप अपनी वेट की कैटेगरी में कहाँ खड़े होते हैं। अंडर वेट है तो आपका साढ़े अठारह से नीचे आएगा, चौबीस तक अगर आपका आ रहा है अठारह, साढ़े अठारह से चौबीस के बीच में आता है, ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन, तो आप नॉर्मल वेट कैटेगरी में आते हैं। और सो ऑन सो फोर्थ, थर्टी तक आता है तो आप ओवर वेट हैं, थर्टी प्लस में चला जाता है तो ओबेसिटी के अलग अलग कैटेगरीज आती हैं। ओबेसिटी वन टू थ्री अलग अलग कैटेगरीज हैं उसकी। वो फिर उसके हिसाब से मॉर्बिडिटीज़ डिसाइड होती हैं कि आपके शरीर में ओबेसिटी का रेट क्या है या आपके शरीर में कितना बीएमआई है, उसके हिसाब से एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स क्या हैं, तो आप कितने रिस्क के ऊपर खड़े होते हैं। ये हुई एक बात। इसके अलावा फिर दूसरी आती है depending upon the shape of the body. Basically fat आपके शरीर में कहाँ पे है, इसके बेस पे दो तीन तरह तीन तरह की कैटेगरीज होती हैं, पैराफेरल, सेंट्रल और मिक्स्ड। पेरीफेरल या पियर शेप बॉडी जिसको बोलते हैं, या गायनेक गायनेकॉइड ओबेसिटी भी कहा जाता है। फीमेल्स में ज़्यादातर होती है, मेल्स में भी होती है। इसका मतलब ये होता है कि आपकी चर्बी आपके थाइस पे, आपके बटक्स पे, आपके हिप्स के ऊपर ज़्यादा है, जो कि आपको एक पियर की तरह शेप देता है। दूसरा आता है एप्पल शेप्ड या android obesity. Apple shaped body का मतलब है कि ये सेंट्रली लोकेटेड, आपके एब्डोमेन या पेट के आसपास अगर चर्बी सबसे ज्यादा है तो आपकी बॉडी एक एप्पल शेप्ड बॉडी है। This is the most dangerous thing. Third आता है मिक्स्ड वन, कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन का मतलब है कि बॉडी फैट ऑलमोस्ट एब्डोमेन पे भी है और बाकी हिस्सों के ऊपर भी है, तो ये मिक्स टाइप का कैटेगराइजेशन है। अच्छा, फिर इसके अलावा डिसीज एसोसिएटेड भी होता है। डिसीज एसोसिएटेड क्या मतलब ये होता है कि आपका टाइप वन और टाइप टू में आपकी ओबेसिटी तो है, आपके शरीर में मोटापा तो है, पर उसके साथ कोई एसोसिएटेड मेडिकल प्रॉब्लम्स नहीं है, या फिर डिसीज एसोसिएटेड जैसे कुशिंग सिंड्रोम है, हाइपरथायराइडिज्म है, हाइपर इंसुलिनीमिया है, हार्मोन्स रिलेटेड एसोसिएशंस हैं जिसकी वजह से ये मोटापा हो रहा है। एक और जो एक साइंटिफिक स्केल नॉर्मली एक फॉलो की जाती है उसको एडमोंटन स्केल बोलते हैं। इसमें ज़ीरो से लेके चार तक अलग अलग कैटेगरीज होती हैं, डिपेंड करता है स्टेज ज़ीरो से शुरू करके, जिसमें केवल ओवरवेट्स को इंक्लूड किया जाता है, पर इसके अंदर कोई बीमारी या कोई ऐसी चीज़ नहीं होती। फिर माइल्ड, फिर मॉडरेट, फिर ऐसा सिविरिटी ऑफ डिजीज़ जैसे बीपी, शुगर, हार्ट, कोलेस्ट्रॉल या स्ट्रोक की एसोसिएशंस, ये सब डिसाइड करती हैं एडमोंटन स्केल के ऊपर आप कहाँ खड़े होते हैं। अच्छा, एक एक और कैटेगरी होती है जिसका जिक्र करना यहाँ पे बड़ा ज़रूरी है, चाइल्डहुड ओबेसिटी या adult like obesity. Child like obesity का मतलब ये है कि आपके शरीर के अंदर फैट सेल्स का नंबर बढ़ गया है। एडल्ट लाइक ओबेसिटी ये ज़्यादातर मिडल एज में होती है, ट्वेंटी प्लस या थर्टी प्लस की एज में, और इसके अंदर क्या है, फैट सेल्स तो उतनी ही है, पर जो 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 उनका साइज बढ़ गया है उसके अंदर आके फैट डिपोजिशन हो गया, इसकी वजह से आप मोटे हो गए। Child like obesity is more difficult to manage than the adult like. तो ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज हैं। अब आप किस कैटेगरी के अंदर आते हैं ये आपकी बॉडी को एनालाइज करके बताया जा सकता है और उसकी मैनेजमेंट उसी हिसाब से होती है। आप आप किस स्टेज के ऊपर खड़े हैं और आपकी एज क्या है, आपके साथ एसोसिएटेड मेडिकल प्रॉब्लम्स क्या हैं, ये फाइनली एक डॉक्टर को मदद करता है डिसाइड करने के लिए कि क्या रास्ता आपको लेना चाहिए। क्या आपको केवल डाइटिंग से फर्क पड़ जाएगा, क्या आपको एडेड ऑन मेडिकेशन भी चाहिए, क्या आपकी कंडीशन इतनी सिवियर है कि आपको सिवियर मेथड्स लेने पड़ सकते हैं, शायद सर्जरी वगैरह। ये डिसीजन लिया जाता है आपके स्टेज के ऊपर, कहाँ पे आप खड़े हैं, आपकी एज, आपका वेट, आपका फैट परसेंटेज और बहुत सारी चीज़ें, और आपके हार्मोन्स का लेवल अलग अलग तरह का, ये सब चीज़ें डिसाइड करेंगे। लेमैन के लिए मोटापा सिर्फ मोटापा है, वजन सिर्फ वजन है। एक्सपर्ट के लिए वजन अलग अलग चीज़ें इंडिकेट करता है और उसके बहुत सारे डिफरेंट कारण हैं और उसकी बहुत सारी डिफरेंट इम्प्लीकेशंस हैं, कॉम्प्लिकेशंस हैं। अब मोटापे की अगर बात करूं, जो जब अब आज की डेट में इतना ज़्यादा मोटापे को लेके डिस्कशंस क्यों हो रहे हैं या इतना ज़्यादा क्यों सोचा जा रहा है इसके बारे में, डब्ल्यू एच ओ क्यों इतना कंसर्न्ड है? कारण ये है, पहले जिस मोटापे को या जिस फैट को हम लोग केवल एक इनर्ट फैट सोच रहे थे, एक सिर्फ चर्बी थी जो चमड़ी के नीचे, स्किन के नीचे जमा हो गई है और सिर्फ वही इतना है, ऐसा नहीं है। अब ये ये जो जो फैट है जो जो इकट्ठा हो रहा है, ये सिर्फ इनर्ट फैट नहीं है, ये इंटरफेयर कर रहा है, ये हार्मोन्स सिक्रेट कर रहा है, ये मेरे मेटाबॉलिज्म के साथ, मेरे शुगर लेवल्स के साथ, मेरे अदर हार्मोन्स के साथ ये इंटरफेरेंस करता है।
More amount of fat we have, more disturbance of the hormones is there. इस डिस्टर्बेंस से होगा क्या? Insulin resistance, PCOD in the females, sexual weakness in the males, hypertension, skin problems, acne, hairy skin, हमारे विसरास का ब्लॉकिंग, जैसा क्या बोलते हैं उसको, फैटी लीवर हो गया, पेनक्रियास हो गया, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया, और मैनी टाइप्स ऑफ कैंसर जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है, मूड डिस्टर्बेंसेस, ये सब चीज़ें ये फैट्स हमारी बॉडी में क्रिएट कर सकते हैं। अच्छा, अब इसकी मैनेजमेंट कैसे होएगी? पहली बात तो कैटेगराइजेशन, कि आप किस कैटेगरी में खड़े होते हैं। दूसरी बात, आपके साथ में एसोसिएटेड मेडिकल प्रॉब्लम्स क्या हैं। तीसरी बात, आप किस ट्रीटमेंट को कितना अच्छे से टॉलरेट करते हैं, आपकी बॉडी कितना अच्छे से टॉलरेट करती है। ये सारी चीज़ें फाइनली डिसाइड करती हैं कि which method you should follow and which is the long term method that would help you out. कोई 10, 20, 15 दिन की या एक महीने की या 2 महीने की गेम नहीं है ये। It's it is something that has to be adopted for your for your rest of life. सबसे ज़रूरी होता है to treat the causative factor. मैं ऊपर से तो चर्बी कम कर रहा हूँ, शायद दवाई से या, या सर्जरी से या, या डाइट से, ऊपर से तो मैंने मोटापा कम, पर मैं कॉजेटिव फैक्टर जो कारण है उसको कम नहीं कर रहा। आपको समझाने के लिए अगर मैं बताऊं, अगर मेरी मेरी किचन के अंदर, मेरी किचन सुबह उठता हूँ पानी से भरी हुई है, तो मुझे क्या करना चाहिए? आपके हिसाब से मुझे क्या करना चाहिए? क्या उस उस टूटे वहां पे जो पानी लीक कर रहा है उसको बंद करना चाहिए, या मुझे उस ड्रेन को ओपन करना चाहिए जहां जिस आउटलेट से पानी बाहर जा रहा है? कैसे बताएंगे? पहले चेक तो करेंगे कि पानी लीक तो नहीं कर रहा कहीं से जिसकी वजह से भर गया है। फिर जो पानी आ रहा है उसको वो निकल क्यों नहीं रहा? क्या उसकी निकलने की स्पीड कम है और आने की स्पीड ज़्यादा है? डेफिनेटली मेरे ड्रेन को चोक हो गया। तो पानी का निकलना इस बात के ऊपर निर्भर करेगा कि पानी की ब्लॉकेज हुई क्यों है, ये ब्लॉकेज है या ओवरफ्लो है। उस कारण को रिमूव करेंगे तभी तो ड्राई होएगा ना किचन। इसी तरह तो एक डॉक्टर डिसाइड करता है आपकी आपकी बॉडी में। आप मान लो एक फीवर लेके डॉक्टर के पास जाते हैं, अब ऐसा थोड़ा है कि मेरे को आज बुखार हो गया और और मैंने वायरल की दवाई भी ले ली, मैंने टाइफाइड की दवाई भी ले ली, मैंने मलेरिया की गोली भी ले ली, मैंने फंगस की दवाई भी ले ली, सब चीज़ों को मिक्स करके गोलियां खा लेता हूँ, बुखार ठीक हो जाएगा। ऐसा ही होता है? ऐसा नहीं होता है। Basically doctor tries to find out the causative factor. Typhoid है, मलेरिया है, वायरल है, किस तरह का बुखार है, उसके हिसाब से आपको एक या दो मेडिसिन दी जाती हैं जो स्पेसिफिकली उस कारण को ट्रीट करें। इतनी सब गोली इकट्ठी खा लेंगे, फीवर का तो मैं नहीं जानता हूं, पर दवाइयों की ओवरडोज से आप मर जाएंगे। So the most important factor, अब इसमें सारी सारी बात से कंक्लूजन पता है क्या निकलता है? कंक्लूजन ये निकलता है कि मुझे कारण को फाइंड आउट करना है कि मेरे शरीर में क्या हार्मोनल इम्बैलेंस है, क्या मेरा लाइफस्टाइल चेंजेस ज़रूरी हैं, या मेरे अंदर और कुछ फैक्टर्स जो काम कर रहे हैं जिसकी वजह से ओवरवेट होता चला जा रहा हूँ। सिर्फ मैजिक पिल फाइंड आउट करना इंटरनेट के ऊपर या आ, कोई क्विक फिक्स सोल्यूशन ढूंढना, ये कोई कोई हल नहीं है। अगर जिन लोगों ने किया है ये चीज़ ट्राई, तो ये लोग जानते होंगे कि इससे कुछ ज़्यादा फायदा, कोई किलो दो किलो कम ज़्यादा हो गया, but that is not a solution. You may end up in losing the health, losing the precious delicacies, the hormonal balances. जाके एकदम ट्रेडमिल खरीद लो, कोई बड़ा पैकेज ले लो जिम का, डाइटिंग अननेसेसरी शुरू कर दो बिना कैलकुलेशन के, बिना शरीर में के जाने हुए, तो we may end up in in losing some of the nutrients, some of the maybe lean body mass, शरीर में जो मसल मास है हम लोग उसको लूज कर सकते। जरूरत है फैट मास को लूज करने की, लीन बॉडी मास जो प्रोटीन पार्ट है, मसल पार्ट है, उसको बचाने की। और ये थर्टी फाइव फोर्टी के बाद और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि तब फॉर्मेशन बहुत कम हो जाती है। तो इसलिए सिर्फ तुक्के नहीं मारें, किलो तो किलो कम ज़्यादा वजन शरीर अपने आप लेता है। थोड़ा सा डाइटिंग, थोड़ा सा वो definitely will make you feel lighter, make you feel better. और अच्छा है प्रिकॉशंस लेना, कॉन्शियसली खाना डेफिनेटली। पर अगर आप सीरियस हैं अपने वेट लॉस को लेके, आप ओबीस कैटेगरी में आते हैं, तो आपको आपको definitely you seek the advice of advice of an expert, जो कि आपकी बॉडी को एनालिसिस करके आपको सही तरीके की तरफ लेके जाएगा। मैं बार बार बोलता हूं, सही तरीका है डॉक्टर से कंसल्ट करना, एक्सपर्ट से कंसल्ट करना, जो इस फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं, जो आपको ये बताएं कि सही कारण क्या है। कारण पता होगा तो डेफिनेटली आप अपने गोल्स को जल्दी, आराम से और और बिना किसी कॉम्प्लिकेशंस के अचीव कर पाएंगे। अगले उसमें टॉपिक्स में हम लोग और बीमारियों के ऊपर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए thank you so very much from Tick My Health. Stay happy, stay healthy.